इंडिया गटबंदन पर सवाल की उठाते हुए चिराग पास्वान ने क्या कहा चलिए उनको आगे सुनते हैं एक दूसरे से भिड़ेंगे जिसका ताजा उधारण हम लोगों ने मध्या प्रदेश में हम लोगों ने देखा मात्र एक दो सीट के पीछे जिस तरीके से कॉंग्रेस ने उत्तर प्रदेश के पूर मुख्यमंत्री अखिलेश जी को जिस तरीके से नीचा दिखाने का प्रयास किया अरे छोड़ो अखिलेश अखिलेश को जिस तरीके से शब्दों का इस्तमाल किया गया ये दर्शाता है कि वहाँ पे वर्चस्वकी लड़ाई है हर गटक दल उस गड़बंदन में एक दूसरे के सर पर पहुं रखकर आगे बढ़ने का प्रयास कर और ये तो भी सिब मादर विदान सभा के चुनाओं है भई जब लोकसभा का चुनाओं आएगा सोचिए जहां राज्यों में गड़बंदन नहीं बन रहा है वहां ये लोग राश्टियस तर पर गड़बंदन बनाने का ये प्रयास कर रहें और ये प्रयास आज से नहीं 2014 से चल रहा है इतिहास गवार आए कि ऐसा कोई भी प्रयास आज तक सफल नहीं हुआ और मैं पुना दावे के साथ मैं कहता रहा हूं मैं पुना दोर आता हूं मैं नहीं मानता कि ये गड़बंदन चुनाओं आते आते तक टिकेगा भानुमती के कुन्वे की तरह ये धराशाई चुनाओ से पहले ही हो जाएगा तो भाईया उत्तर प्रदेश में उनको प्रधान मंतरी दिखाया जाएगा बंगाल में ममतब एनर जी जी को प्रधान मंतरी दिखाया जाएगा मराश्ना में दो ते नौर पार्टियों के नेता है उद्दव जी से लेके शरत पवार जी तक सब को प प्रधान मंत्री वैसे ही एकदम व्याकुल हैं प्रधान मंत्री बनने के लिए उनके पार्टी के नेता ये दम भरते नहीं धकते चिराग पास्वन के इन बयानों से लगता है कि इंडिया गटवंदन आगे नहीं टिक पाएगा